Twitter, Instagram और फेसबुक जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म अब लोगों की जिंदगी का अहम हिस्सा बन चुके हैं। शायद ही ऐसा कोई हो जो स्मार्टफोन इस्तेमाल करने वाला व्यक्ति होगा और उसका फेसबुक में अकाउंट ना हो। यही हाल तमाम प्रोफेशनल्स के Twitter यूज करने का भी है। कई कई घंटों तक लोग बाग Twitter पर चिपके रहते हैं और ट्रेंडिंग टॉपिक्स को लेकर ट्वीट रिट्वीट करते रहते हैं। अब चूंकि करोड़ों लोग इन प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हैं, तो ऐसे में कुछ सिग्निफिकेंट पर्सनालिटीज, सेलिब्रिटीज या अपने फील्ड में काम करने वाली कंपनियां, इनकी पहचान के लिए ब्लू बैज यानी ब्लू टिक दिया जाता है। अब आप ये जरूर देखते होंगे और साथ ही साथ सोचते भी होंगे कि कई सारे फेसबुक प्रोफाइल पर, पेज पर, Twitter प्रोफाइल पर आपको ब्लू टिक दिख जाता है। वास्तव में ये उसका मतलब क्या होता है और उसका किन किन लोगों को दिया जाता है और ये अकाउंट वेरीफाई कैसे किए जाते हैं और उसके बाद इनको ब्लू टिक कैसे मिलता है, ऐसे में कई सारे लोग इस बारे में जानना चाहते हैं। तो आखिर इस ब्लू बैच यानी ब्लू टिक के लिए अप्लाई कैसे किया जाता है, इसका क्या प्रोसेस होता है, इन सब पे हम बताएंगे। लेकिन इस ब्लू टिक का कॉन्सेप्ट बस तीन पॉइंट्स में समझिए। पहला, ये एक तरीके का वेरिफिकेशन बैज है, यानी आपकी भीड़ में एक अलग पहचान होती है। दूसरा, किसी भी फर्जीवाड़े से बचने के लिए यह बताता है कि यह अकाउंट ऑफिशियल है। और तीसरा, ब्लू टिक आपकी सोशल मीडिया पर आपके किए गए पोस्ट की जवाबदेही तय करता है। अब ये सवाल आता है कि आखिर किन किन लोगों को ये ब्लू टिक मिलता है। तो ये ब्लू टिक गवर्नमेंट या गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलता है, company, brands, organisations, news organisations, media personality या journalist, entertainment industry, sports person, activist, individual influencer, इन तमाम लोगों को ब्लू टिक दिया जाता है। अब आपके दिमाग में एक सवाल तो जरूर आया होगा कि क्या फेसबुक, इंस्टाग्राम और Twitter पर ब्लू टिक पाने का एक ही तरीका है? तो इसका जवाब है नहीं। इसलिए हम आपको तीनों में ब्लू टिक पाने की अलग अलग प्रक्रिया के बारे में पूरा विस्तार से बताएंगे। बात सबसे पहले फेसबुक की। सबसे पहले फेसबुक पर लॉगिन करें और फेसबुक अकाउंट वेरिफिकेशन फॉर्म के लिंक पर जाएं। अपना वेरिफिकेशन टाइप सेलेक्ट करें, पेज या प्रोफाइल क्या है उसके बारे में चुनें, उसमें से एक कैटेगरी को चुनें, अपना देश चुनें, एक आईडी यानी पहचान पत्र की एक फोटो अपलोड करें, आपका अकाउंट क्यों वेरीफाई किया जाना चाहिए इसका एक कारण लिख दें, कोई भी एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर दें, सेंड पर क्लिक कर दें। रिक्वेस्ट भेजने के बाद फेसबुक की वेरिफिकेशन टीम आपकी दी हुई जानकारी का रिव्यू करेगी। इसके बाद ये फैसला लेगी कि आपको ब्लू टिक मिलेगा या नहीं। अगर आपकी रिक्वेस्ट मान ली जाएगी तो आपकी प्रोफाइल पर एक ब्लू टिक दिखाई देगा। अब सवाल ये कि अगर ब्लू टिक नहीं दिखा तब क्या? तो कुछ नहीं, इसका मतलब ये हुआ कि आपकी रिक्वेस्ट एक बार में अप्रूव नहीं हुई है, पर इसका मतलब ये नहीं कि अब कभी नहीं होगी। आप तीस दिन के बाद दोबारा फिर से अप्लाई कर सकते हैं। अब Twitter के बारे में भी जान लीजिए। Twitter पर ब्लू टिक पाने के लिए तीन बड़ी शर्तें हैं। पहली, आपकी पहचान इन कैटेगरी में से हो, जैसे केंद्र या राज्य सरकार के कोई व्यक्ति, सदस्य, कर्मचारी, कंपनी, ब्रांड, मीडिया ऑर्गेनाइजेशन, पत्रकार, entertainment personality, sports person, activist. दूसरा, आपका अकाउंट ऑथेंटिक होना जरूरी है, मतलब आपका Twitter अकाउंट असली होना चाहिए, फेक नहीं होना चाहिए। आपके नाम से लेकर Twitter के बायो में दी गई जानकारी सभी सही होनी चाहिए, कुछ भी झूठ नहीं रहना चाहिए। तीसरी सबसे बड़ी शर्त है कि आप एक्टिव हों, मतलब Twitter अकाउंट में एक्टिव रहना जरूरी है। एक्टिव रहने से मतलब है कि आप पिछले छह महीने से लगातार Twitter यूज कर रहे हो, साथ ही साथ एक साल में आपको Twitter के किसी भी नियम तोड़ने की वजह से बैन नहीं किया गया हो। अब बात करते हैं Instagram की। Instagram पर ब्लू टिक पाने के लिए पांच बड़ी शर्तें हैं। पहली, ऑथेंटिकेशन, यानी पर्सनल आईडी है तो आपकी पहचान असली होनी चाहिए। अगर कोई पेज है तो रजिस्टर्ड बिजनेस या कंपनी होनी चाहिए। दूसरा, यूनिकनेस, यूनिक तरीके से खुद को या बिजनेस को रिप्रेजेंट करना होगा। एक व्यक्ति का एक ही अकाउंट वेरीफाई होगा। अगर कोई सोचे कि उसका बिजनेस पेज और पर्सनल अकाउंट दोनों वेरीफाई हो जाएं तो ऐसा नहीं होगा। जनरल अकाउंट्स का वेरिफिकेशन नहीं होता है, जैसे कि मीम वाले पेज। तीसरा, कंप्लीट होना चाहिए, यानी आपका अकाउंट पेज पब्लिक होना चाहिए। प्रोफाइल फोटो और बायो होना जरूरी है। वेरिफिकेशन के वक्त और उससे पहले आपका अकाउंट एक्टिव होना चाहिए। चौथा, नोटेबल, यानी आप या आपका ब्रांड या आपकी कंपनी फेमस होनी चाहिए, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग सर्च करते हो। आपका कंटेंट पेड या स्पॉन्सर्ड नहीं होना चाहिए। अब आप कहेंगे एक बात तो समझ आ गई कि ब्लूटिक लोग मशहूर और पैसे कमाने के लिए लेते हैं, लेकिन पैसे कमाते कैसे हैं? तो इसमें कोई लंबा चौड़ा मैथ का फॉर्मूला नहीं है। ब्लूटिक का मतलब है कि आप कोई मशहूर पर्सनालिटी, ब्रांड या कंपनी है। ऐसे में कई लोग आपको पैसे देकर अपने प्रोडक्ट्स, ब्रांड या पेज का प्रमोशन कराना चाहेंगे। आजकल लोग इसके जरिए काफी पैसे भी कमा रहे हैं। तो ये तीनों साइट्स के लिए पूरा फंडा था, ब्लूटिक के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको और भी कोई जानकारी विस्तार से चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख भेजिए। बाकी की ऐसे स्टोरीज के लिए SunNice News को देखते रहिए। शुक्रिया।